पब्लिक टीवी आपकी आवाद गाओं के रहने वाले सोहन सिंग को सूचना मिली कि उसकी बेटी घर में ही जल गई है जिसकी सूचना मिलने पर सोहन सिंग घर के लिए चल दिया दरसल वो अपने परिवार के साथ एक ववाहिक कारिकरम में शामिल होने गया था उसकी 13 साल की नाबालिक बेटी अपनी दादी के साथ घर में अकीली थी पेडित परिवार के अनुसार उन्ही के गाउं में रहने वाला युवक उनके घर में घुसाया और उसने उनकी बेटी के साथ छेड़ चाल की जिसका विरोध करने पर आरोपी ने उनकी बेटी के उपर मिट्टी का तेल डाल कर उसमें आग लगा दी वो मौके से फरार हो गया घटना की सूचना आसपास के लोगों ने थाना पुलिस को दी जिसके बाद उनकी बेटी को गंभीर हालत में जिलास्पताल में भरती कराया गया जहां पर इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई जिसके बाद से पेडित परिवार का रोरो कर बुरा हाल है पुलिस ने बोडी को मूर्चरी में रखवा कर आगे की कारवाही शुरू कर दी है मिर्तिका की मा ने सीधे तोर पर मोहित नाम के युवक पर आरोप लगाते हुए कहा है कि वही उनके घर में घुसा था और उसने उनकी बेटी की बिज़ती की और फिर उसके उपर मिट्टी का तेल डाल कर जला दिया पुलिस से न्याय की गुहार लगा रही है इस मामले में जांच कर रहे मुणापांडे थानाचित के दरवबा ने बताया कि पीडिक परीजन जैसी भी तहरीर देंगे उसी आधार पर मुकदमलिक कर कारवाही की जाएगी हम तो सादी में आई हुए थे घर पे वो अकेली थी लड़की और यहीं थी हमारी माताजी घर पे यह दोई जैने थे घर को लगाए बिचे देगाए बदा दावत को क्या सूचने मिली क्या बताया है सूचने जी मिली साथ हुंद इधर से जा रहे थे तो गाड़ी में लेक यहां से प्रिद्धान जी ने पुलिस पर फोन कर दिया पूलिस भी पून कर दिया तो तुम्हारी लड़की ज़ी परिये तुम जल्दी आ जाओ तो हम साधी में सब्सक्राइब पोंचे ग्यारवजे बारा वजे पोंच गाए हम जेतो रस्ता में सब यहां को बुलस में लेकर आए उता से ना अस्पताल को तो यह तो रस्ता में सगाड़ी में बैठाल लिए मैं घर से आई जून पाल जिसो हम लाग तो अब तो रहा है क्या कोई कैसे ड़त हुई है जल किसी जलने की बज़े अब इसका जो क्यों लड़की ना आग लगाई किया बजाए रही इसकी कभी फुष्टी नहीं हो पाई है कि इसका रहा है वाके इनकी तहरीर क्या आगार पर जो ब्योग कर रहा है कि जाए रहा है